हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल एल टी tailors में। दोस्तों मेरा नाम है शाहिद। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को जेंट्स कुर्ते की side pocket की कटिंग करना बताएंगे। तो इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि पॉकेट किस तरह से लगाई जाती है। पॉकेट लगाने के हम आपको दो तरीके बताएंगे, दोनों तरीके हमारे कमाल के हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो हम इसकी कटिंग करेंगे पॉकेट की, फिर इसके बाद हम आपको इसकी stitching करना बताएंगे। तो फ्रेंड्स जैसे आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास में लगी हुई बेल आइकन यानी घंटी के बटन को भी ऑन कर दें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये हमारे पास जो है बचा हुआ फैब्रिक है, इसमें हम पॉकेट की कटिंग करेंगे। तो ये वाला हिस्सा हमारा सीधा है और ये वाला उल्टा है, तो इसको हम इस तरह से बिछाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। जितनी भी आपको पॉकेट की गहराई रखना है तो उस हिसाब से आपको फोल्ड करना है। तो इसकी जो पॉकेट की गहराई रखेंगे वो हम रखेंगे साढ़े छः इंच। तो हमारा जो पॉकेट बनकर तैयार होगा वो छः इंच होगा, आधा इंच हमारा मार्जिन में चला जाएगा जब हम पॉकेट को अटैच करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरह से फोल्ड करने के बाद इसको हम एक बार और फोल्ड कर लेंगे। दोस्तों बहुत ही सिंपल है कुर्ते की पॉकेट कटिंग करना। पॉकेट की जो लंबाई है वो रखेंगे, तो पॉकेट की लंबाई रखेंगे हम साढ़े तेरह इंच से लेके चौदह इंच तक रख सकते हैं। और जैसे आप बच्चे की पॉकेट कटिंग कर रहे हैं तो उसमें आप कम कर लें। अब यहाँ से हम मार्क लगाएंगे, वो लगाएंगे हम तीन इंच पर। आधा आधा इंच हम जब पॉकेट को बनाएंगे तो आधा आधा इंच हमारा चला जाएगा उसमें, तो हमारी जो पॉकेट है वो पाँच इंच की बनकर तैयार हो जाएगी। तो ऊपर की तरफ हमें राउंड देना होता है, तो इस तरह से हम इसमें राउंड दे देंगे। तो जैसे आपको क्रॉस में रखना है तो आप क्रॉस में भी इस तरह से मार्किंग कर लें। आपको ऊपर की तरफ इसको गोल रखना है तो आप इस तरीके से मार्किंग करें। इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। ऐसे हमारी इसकी कटिंग हो गई है। यहाँ, यहाँ पर हम चटका लगा लेंगे। ये हमारा उल्टा वाला हिस्सा है, अंदर की तरफ जो हमारा हिस्सा है वो सीधा है। तो इस तरह से हमारी side pocket की कटिंग हो गई है। अब दोस्तों हम आपको इसकी stitching बताएंगे।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने पॉकेट को ले लिया है। इसको पहले हम बनाएंगे। तो इस तरह से हमने इसको रख लिया है। रखने के बाद दोस्तों एक बार हम आपको नाप कर दिखा देते हैं। तो ये जो हमारी पॉकेट है वो साढ़े छः इंच है, जो हमारी बनकर छः इंच इसकी जो थैली है वो रहेगी। और इस हिसाब से जो हमारी चौड़ाई है वो सारा हमने आपको नाप कर दिखा दिया है। तो इस तरह से हम पार्ट को रखेंगे। रखने के बाद जो सीधा हिस्सा है उसको हम अंदर की तरफ करेंगे और ऊपर से हम आधा इंच का मार्जिन छोड़ेंगे और यहाँ से हम सिलाई को लगाएंगे। इसको आप प्रेस की मदद से भी तोड़ सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से सिलाई को लगाकर पूरी पॉकेट को तोड़ लेंगे, जिसको आपको अटैच करने में परेशानी नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी पॉकेट बनकर तैयार हो गई है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको पॉकेट लगाने के दो तरीके बताएंगे। तो पहला तरीका हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले हम पॉकेट का जो है सेंटर का मार्क कर लेंगे। तो इस तरह से हमने सेंटर का मार्क कर लिया है। मार्क करने के बाद दोस्तों चलिए हम इसको अटैच करते हैं। तो कुर्ते को हमने बनाकर रेडी कर लिया है। तो इस तरह से हम कुर्ते को रखेंगे। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो मार्जिन है वो हमारा बैक साइड में जाएगा। तो इस तरह से हम पॉकेट को पकड़ेंगे। पकड़े, पकड़ने के बाद दोस्तों जहां पर हमने सेंटर का निशान लगाया हुआ था उस सेंटर के निशान को हम इस तरह से रखेंगे। और दोस्तों ऊपर के पार्ट को हमें निकाल लेना है। जो हमने आधा इंच का मार्जिन छोड़ा हुआ था उस मार्जिन पर हमें सिलाई को लगाना है। तो इस तरह से हम इस पर सिलाई लगाएंगे। अच्छी तरीके से दोस्तों आपको पॉइंट बनाना है कि आपकी सिलाई ऊपर नीचे ना हो। और इसको हम लपकी सिलाई से पूरा पक्का कर देंगे। तो दोस्तों इस तरह से हमारी जो है पहले नंबर की पॉकेट लगकर तैयार हो गई है। यानी जो हमारा पहला तरीका है उस तरीके से हमारी ये पॉकेट लगकर तैयार हो गई है। अब दोस्तों हम आपको दूसरे तरीके से पॉकेट लगाना बताते हैं। तो दोस्तों दूसरा भी तरीका बहुत कमाल का है। यदि आप इस तरीके से पॉकेट को लगाएंगे तो आपका जो मार्जिन है वो नीचे की तरफ ना ही कच्चा दिखेगा और अच्छी तरीके से फिनिशिंग आएगी। तो चलिए वो समझते हैं। तो जिस तरह से हमने पहले पहली पॉकेट के लिए कपड़े को रखा हुआ था उसी तरीके से रखेंगे। जो मार्जिन है बैक साइड में जाएगा। तो इस तरह से हम पॉकेट को पकड़ेंगे। पकड़ने के बाद दोस्तों इस तरह से हम पॉकेट को सीधा रखेंगे।
तो इस तरह से, और पहली बार में हमने जो पॉकेट को है वो ऊपर की तरफ से मार्जिन को रखा हुआ था, इसको मार्जिन को हम इस तरह से सीधा रखेंगे और जो हमारा ऊपर का पार्ट है वो ऊपर की तरफ है। तो इस तरह से हम इसमें भी सिलाई को लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद दोस्तों अच्छी तरीके से इसके पर भी हमें पॉइंट बनाना है कि जो इसकी सिलाई है वो बद्दी ना लगे, और इसमें हम लपकी सिलाई से इसको पक्का कर लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से हमारी पॉकेट लगकर तैयार हो गई है। ये हमारे दो तरीके होते हैं साइड की पॉकेट लगाने के। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। यदि दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल एल टी tailors को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास में लगी हुई बेल आइकन यानी घंटी के बटन को भी ऑन कर दें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।